Hey everyone, welcome back to your favourite channel Adda247 9th and 10th। मैं हूं शिप्रा तिवारी, बहुत बहुत स्वागत है। सो बच्चों, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बेटा। और आज हम पढ़ने वाले हैं द Digestive Glands के बारे में। यस यस यस, आपकी एनसीईआरटी में इतना एक्सप्लेनेशन नहीं है, पर आपको इसके साथ मैं किंचुम किंचुम क्या पढ़ाऊंगी, थोड़ा थोड़ा सा पढ़ाऊंगी कि इनकी वजह से डाइजेशन कैसे होता है। पिछले लेक्चर्स आपने लगा लिए होंगे, उम्मीद कर रही हूँ कि बहुत शानदार और समझदारी से आपने लगाए होंगे, उसके नोट्स बनाए होंगे, पीडीएफ्स आपको हमेशा सेशन की मिलती हैं, प्लीज़ उनसे अपनी कॉपीज बनाइए और प्लीज़ मुझे टेलीग्राम में शेयर करिए कि आपने नोट्स कैसे बनाए। तो चलिए शुरू करते हैं Digestive Glands के बारे में। बेटा Digestive Glands कौन सी ग्लैंड होती है भैया? वो ग्लैंड जो आपके डाइजेशन में मदद करे उन्हें हम Digestive Glands कहते हैं। ग्लैंड्स की अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं बच्चों? अगर मैं बात करूं किसकी, अगर मैं ग्लैंड्स की बात करूं, किसकी ग्लैंड्स की बात करूं, तो ग्लैंड जो होती हैं ये हमेशा क्या निकालती हैं? सिक्रीशन। सिक्रीशन मतलब कोई भी चीज़ बाहर निकालती हैं ग्लैंड्स। ग्लैंड्स क्या निकालती हैं? कोई भी चीज़ बाहर निकालती हैं। सिक्रीशन में या तो ये कोई चीज़ हार्मोन हो सकता है सिक्रीशन के नाम पर बच्चों, या तो कोई एंजाइम हो सकते हैं। हमें हार्मोन से कोई लेना देना नहीं है इन द डाइजेशन। अभी क्लास टेंथ में इतना ही सीख लो, वैसे तो है पर आपको वो नहीं पढ़ना है, हमें लेना देना है एंजाइम से। तो आज हम ये पढ़ेंगे कि कौन कौन से Digestive Glands आपके digestive system में हैं और वो क्या क्या सिक्रीशन करती हैं। चलो तो अब आपको एक लिस्ट बनवा देती हूँ कि कौन कौन से डाइजेस्टिव ग्लैंड है। पहली बेटा जी हम लोग पढ़ेंगे salivary glands के बारे में। salivary glands कहाँ होती हैं बच्चों? सलाइवा कहाँ से निकलता है? मुंह से निकलता है, तो मुंह के आसपास होती है बेटा। कोई भी अ, मतलब सलाइवरी ग्लैंड मुंह के अंदर हो ये जरूरी नहीं है, यहाँ पर कान के पीछे भी होती है, पर सिक्रीशन हमेशा वो कहाँ देती है? अपना मुंह में, क्योंकि डाइजेशन जो है स्टार्ट कहाँ से होता है? माउथ से होता है। उसके बाद आपका खाना पहुंचा ईसोफेगस में तो कोई डाइजेशन होता ही नहीं है, और ईसोफेगस से खाना पहुंचा स्टमक में, तो फूड पाइप का दूसरा पार्ट है बेटा जी स्टमक। स्टमक के बाद खाना कहाँ पहुंचता है? स्टमक के बाद खाना पहुंचता है इंटेस्टाइन में। इंटेस्टाइन स्टमक की ग्लैंड्स के बारे में बात करेंगे और इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स के बारे में बात करेंगे। पर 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 मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में समझाया था कि इंटेस्टाइन रिसीव करता है बाइल डक्ट को और पैंक्रियाटिक डक्ट को। डक्ट मतलब पाइप। तो इसका मतलब ये है कि हम ग्लैंड्स में पढ़ेंगे पैंक्रियास के बारे में, पैंक्रियास के बारे में जो कि एक ग्लैंड है, और हम पढ़ेंगे लीवर के बारे में जो कि एक ग्लैंड है, और उसके बाद हम पढ़ेंगे इंटेस्टिनल ग्लैंड्स के बारे में। क्लियर है बच्चों? तो आज का एजेंडा हमें ग्लैंड्स को कंप्लीट करना है। क्लियर है? क्लियर है बच्चों? So today we have to learn about the digestive glands. Digestive glands वो ग्लैंड्स होती हैं जो कि जो कि डाइजेशन में मदद करती हैं।
क्या निकाल कर? एंजाइम्स निकाल कर। कौन से एंजाइम निकालेंगे? यह जरूरी नहीं एंजाइम्स निकाले, बहुत सारी और भी चीजें निकाल सकते हैं। वो क्या चीजें हैं, क्यों चीजें हैं, क्या काम है, आज के लेक्चर में हम जानेंगे। तो पहला हमारा एजेंडा है भाई साहब, ऊपर से नीचे की ओर जाएंगे अपन। तो पहला जो डाइजेस्टिव ग्लैंड है वो है सलाइवरी ग्लैंड। तो digestive gland associated with the alimentary canal को जो जो कौन कौन सी ग्लैंड है देखो, एक हो गई अपनी सलाइवरी ग्लैंड, एक हो गई लीवर, देखो नीले कलर से लिखा, एक हो गई पैंक्रियाज। पर यह याद रखिएगा कि स्टमक में भी स्टमक की ग्लैंड्स होती हैं जिन्हें हम gastric glands कहते हैं, और इंटेस्टाइन में भी खुद की ग्लैंड्स होती हैं जिन्हें हम इंटेस्टिनल ग्लैंड्स कहते हैं, जो अपना जूस निकालती हैं। gastric glands क्या निकालती हैं, याद करिए, गैस्ट्रिक ग्लैंड गैस्ट्रिक जूस निकालती है, उसमें क्या होता है, एचसीएल होता है, म्यूकस होता है, एंजाइम्स होता है। इंटेस्टिनल ग्लैंड्स भी अपना जूस निकालती हैं जिसमें एंजाइम्स होते हैं किसी भी चीज के फाइनल डाइजेशन के लिए, क्योंकि अभी तक हमें ये कंसेप्ट क्लियर हो चुका है कि अगर हमें किसी भी चीज का फाइनल डाइजेशन करना है बच्चों तो हमें एंजाइम्स की आवश्यकता होगी, और किसी भी चीज का फाइनल डाइजेशन हमेशा स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। का, याद करेंगे, याद करेंगे, एक बार रिवाइज करेंगे। कार्बोहाइड्रेट का simple digestion in the glucose, protein का simple digestion in the amino acid, और फैट का digestion into the fatty acid and glycerol. These are the simplest unit of the carbohydrate, proteins and fat. हमारा ऑब्जेक्टिव डाइजेस्टिव सिस्टम में ये है कि हमें इन चीजों को इस फॉर्म में लेकर आना है। और कैसे लाएंगे बच्चों? हम लाएंगे by the help of enzymes, by the help of different kinds of enzyme which is secreted by the different kinds of gland present into your alimentary canal. और ये फाइनल डाइजेशन हमेशा होगा आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में। प्लीज रिमेंबर इट केयरफुली। ठीक है, समझ में आ गई बात? नाउ क्लियर है। अब आपके पास कौन कौन सी ग्लैंड है? सलाइवरी ग्लैंड है, लीवर है, पेंक्रियाज है, gastric glands है और इंटेस्टिनल ग्लैंड है, जो मैंने आपको अभी बताया। ठीक है, और इसमें मेजर आउट ऑफ मेजर कौन कौन सी है? salivary glands हैं, पेंक्रियाज है और लीवर है। पर हम इंटेस्टिनल और गैस्ट्रिक के बारे में बात करेंगे। सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड जो है ये क्या निकालती है बच्चों? सलाइवरी ग्लैंड निकालती है, ये बड़ा ही होगा, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड क्या निकालती है? सलाइवरी एमाइलेज। क्या निकालती है? सलाइवरी एमाइलेज। ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड निकालती है सलाइवा। ठीक है, सलाइवा में कौन सा एंजाइम होता है? सलाइवरी एमाइलेज। याद करो, याद करो भैया जी, याद करो, हमारे पास था स्टार्च। स्टार्च कहाँ से आता है? आपके चावल और आलू से। उसके बाद इसमें कौन सा एंजाइम एक्ट करेगा बच्चों? इसमें एंजाइम एक्ट कर रहा है salivary amylase. Salivary amylase, salivary amylase काम किया। ठीक है, सलाइवरी अमाइलेज को बेटा जी दूसरा नाम टाइलिन होता है, ये एनटीएसई का सवाल है। ठीक है, उसके बाद स्टार्च को ये कन्वर्ट करता है माल्टोज। अब एक बच्चा मुझसे चैट सेक्शन में पूछ भी रहा था, कमेंट कर रहा था, माल्टोज क्या होता है? बेटा बहुत सारा ग्लूकोज जोड़ दोगे ये तो ये बहुत सारा, मतलब बहुत सारे multiple unit of glucose, this is called as starch. ये क्या है? ग्लूकोज। ग्लूकोज की लंबी चेन को हम स्टार्च कहते हैं। पर जब आप इस लंबी चेन को दो दो की यूनिट में तोड़ लेते हो तो ये दो ग्लूकोज जो है इनको हम कहते हैं माल्टोज। तो ये क्या कहलाता है? माल्टोज। ठीक है, माल्टोज क्या है? ग्लूकोज के दो यूनिट है। सिंपल ग्लूकोज कहाँ कन्वर्ट करेंगे? सिंपल ग्लूकोज हम निकालेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन में। याद रखना, किसी भी चीज़ का final digestion always occurred in the small intestine. Clear है? अब स्टार्च को हम माल्टोज में तोड़ दिए, सिंगल ग्लूकोज हम कहाँ निकालेंगे? स्मॉल इंटेस्टाइन में। क्लियर है? उसके बाद आते हैं gastric glands. याद करिए gastric glands क्या निकालती हैं? gastric glands मेरे राजा बेटा क्या निकालती हैं? gastric glands निकालती हैं गैस्ट्रिक जूस। क्या निकालती हैं? Gastric juice. गैस्ट्रिक जूस में होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्या होता है? Hydrochloric acid. सब पढ़ चुके हैं, प्लीज आप जाइए एलिमेंट्री कैनाल का फंक्शन देखिए, वहां पर आपको समझ में आएगा। मैंने प्रॉपरली gastric glands का फंक्शन भी बताया है, वहां पर आपको चीजें समझ में आएंगी। और अगर ना समझ में आए तो next lecture, this is the last lecture of the nutrition, जिसमें हम फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे कि एग्जैक्टली डाइजेशन होता क्या है पूरा स्टार्टिंग से एंड तक। तो gastric glands में क्या क्या होता है? एचसीएल होता है, पेप्सिन होता है। पेप्सिन क्या है मेरे राजा बेटा? एंजाइम होता है। म्यूकस होता है। पेप्सिन किसका हेल्प करता है? प्रोटीन का डाइजेशन करता है। तो आपके एग्जाम में, आपके बोर्ड में, आपके एनटीएससी में, केवीपीवाई में ये सवाल भी आ सकता है कि बताइए कि डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है। तो स्टमक मत लिखना, डाइजेशन जो होता है वो होता है आपके माउथ से। करीब थर्टी परसेंट तक का स्टार्च आप अपने माउथ में डाइजेस्ट करते हैं। प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट होता है कहाँ से स्टार्ट होता है? आपके स्टमक से। ठीक है, ये दोनों सवाल इंपॉर्टेंट है कि डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है। तो डाइजेशन स्टार्ट होता है आपकी बकल कैविटी से, और प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? तो प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट होता है आपके स्टमक से। क्लियर है, समझ में आ गई बात? नाउ अब आपको ये भी पता है मैंने क्या क्या बताया था, एचसीएल क्या क्या करता है। एचसीएल माइक्रोब्स को किल करता है, एचसीएल खाने को, एनवायरनमेंट को एसिडिक बनाता है, एचसीएल एंजाइम्स को एक्टिवेट करता है, HCl kill the microbes. Clear है? उसके बाद पेप्सिन क्या करता है? प्रोटीन का डाइजेशन करता है। उसके बाद म्यूकस क्या करता है? जब एचसीएल का सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होने लगता है तो म्यूकस बोलता है हमें मत मारो प्लीज, स्टमक की दीवार को बचा के रखो। तो एचसीएल के अटैक से आपकी स्टमक की दीवारों को कौन बचाएगा? म्यूकस। इसलिए जब सुबह उठते हैं ना तो एक लोटा पानी पीना चाहिए ताकि एचसीएल नाम के पापी प्राणी का अटैक आपकी स्टमक की दीवारों पर ना हो। ठीक है, समझ में आ गई बात? Now will talk about the liver. Done है इतनी बात? बोलिए। सो, अभी हमें क्या कर, क्या करना है? देखो ग्लैंड्स में हमने ग्लैंड्स में हमने सबसे पहली ग्लैंड जो पढ़ी वो है सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड कितनी है अपने पास? तीन है बेटा, तीन पेयर, ठीक है, थ्री पेयर सलाइवरी ग्लैंड होती है। क्लियर? ये याद रखना है। कौन कौन सी होती है? सबलिंगुअल, सबमैक्सिलरी, पैरोटिड। ये आपको याद नहीं करना है, सुनना है तो सुन लीजिए। पैरोटिड कान के पीछे, सबमैक्सिलरी, मैक्सिला, मैंडिबल जॉज होते हैं इनके बीच में। उसके बाद लिंगुअल जीभ के नीचे, ये ऑलरेडी मैं एक बार डिस्कस कर चुकी हूँ। ठीक है, क्या निकालती है बच्चों, क्या निकालती है? नोट्स बनाइए मेरे साथ। क्या सिक्रीट करती है? ये सिक्रीट करती है सलाइवा। सलाइवा पे क्या होता है? एंजाइम होता है। कौन सा एंजाइम होता है बच्चों? एमाइलेज। शॉर्ट नोट्स बनाइए मेरे साथ। एमाइलेज जो कि क्या डाइजेस्ट करता है? डाइजेस्ट, क्या डाइजेस्ट करता है? नोट्स बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए। डाइजेस्ट स्टार्च, स्टार्च को किस में कन्वर्ट करते हैं हम? माल्टोज में। ये हो गया आपका सलाइवरी ग्लैंड का पार्ट, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड की पोजीशन कहीं भी हो बेटा, पर सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड की पोजीशन कहीं भी हो, एक कान के पीछे होती है, पर उसके बावजूद सिक्रीशन कहाँ होता है? आपकी बकल कैविटी में होता है ना सलाइवा का। कान के पीछे से यहाँ तक कैसे आएगी? बाय द पाइप. तो वो ग्लैंड जो पाइप के थ्रू अपना सिक्रीशन देती है उन्हें हम एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं, पर वो टेंशन नहीं लेना। जो ग्लैंड अपना सिक्रीशन डायरेक्ट ब्लड में मिक्स करके पूरे बॉडी में घुमाती है उन्हें हम एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहते हैं। ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है क्योंकि सलाइवरी ग्लैंड जरूरी नहीं है कि आपके बकल कैविटी में हो, कुछ बकल कैविटी के बाहर भी हैं, पर सलाइवा का सिक्रीशन हमेशा बकल कैविटी में ही होगा, तो पाइप के थ्रू आ रहा है वो सिक्रीशन ग्लैंड से मुंह की ओर, तो इसे हम एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। नहीं भी याद होगा तो छोड़ देगा। नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं किसकी? Next gland, which type of gland? Second gland is the gastric gland. यही पढ़ा हम लोगों ने। सेकंड ग्लैंड है बच्चों gastric glands, जिसके बारे में हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। ये ग्लैंड कहाँ प्रेजेंट होती है? Gland present, gland present, present on the wall of stomach, ठीक है, वॉल ऑफ स्टमक के प्रेजेंट होती है। क्या निकालती है बच्चों? सिक्रीट व्हाट, बताओ क्या सिक्रीट करती है? गैस्ट्रिक जूस। ये हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। गैस्ट्रिक जूस में क्या क्या होता है? गैस्ट्रिक जूस में होता है आपका पेप्सिन, आपका एचसीएल और आपका म्यूकस फंक्शन भी कई बार डिस्कशन हो चुका है। क्लियर है? अब आते हैं हम लोग अगली अपनी ग्लैंड में, जिसका नाम है बेटा जी लीवर। अगली ग्लैंड का, ओहो, अगली ग्लैंड का नाम क्या हो गया बच्चों जी? अगली ग्लैंड का नाम हो गया क्या बताओ? अगली ग्लैंड का नाम है लीवर। चलिए लीवर के बारे में बात कर देते हैं, ठीक है। यहाँ जगह नहीं, पर यहाँ पे मैं आपको छोटू छोटू से कुंचुम कुंचुम से फंक्शन लिख के बताऊंगी लीवर के, ठीक है। चलो बच्चों आ जाओ, लीवर के फंक्शन येलो कलर से लिख रही है मैम, येलो से नहीं लिखते, ग्रीन से लिखते, ठीक है। लीवर का फंक्शन है बाइल सिक्रीट करता है, बाइल सिक्रीट करता है। क्या काम है ये बात करेंगे। लीवर जो है आपकी बॉडी की लार्जेस्ट ग्लैंड है। क्या है बच्चों? लार्जेस्ट ग्लैंड है। आपको पता हो ये लार्जेस्ट ग्लैंड है और ये लार्जेस्ट ऑर्गन भी है, लार्जेस्ट ग्लैंड भी है और लार्जेस्ट ऑर्गन भी है। लार्जेस्ट ऑर्गन भी है, साथ में बिजिएस्ट ऑर्गन भी है। बिजिएस्ट ऑर्गन का मतलब पता है क्या होता है? सबसे अधिक काम करने वाला जो ऑर्गन है ये यही है। मैम सबसे अधिक काम करने का मतलब नहीं समझ पा रहे हैं हम लोग। It performs performs more than hundred function, more than hundred functions. आई बात समझ में? क्या बोला मैंने कि लिवर जो है ये आपके बॉडी की लार्जेस्ट ग्लैंड होती है। क्या सिक्रीट करती है? बाइल सिक्रीट करती है, जिसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। लिवर जो है ये सबसे बिजिएस्ट ऑर्गन है, सबसे ज्यादा काम करता है, मोर देन हंड्रेड फंक्शंस को परफॉर्म करता है। अब अगर कोई ऐसा ऑर्गन जो कि मोर देन हंड्रेड फंक्शन परफॉर्म कर रहा है बच्चों, तो हुआ ना बिजिएस्ट ऑर्गन, हुआ कि नहीं हुआ? तुम बताओ, मतलब तुम बताओ, मैं कुछ बोल भी नहीं रही हूँ। हुआ ना बिजिएस्ट ऑर्गन? तो ये ऑर्गन सबसे ज्यादा काम करने वाला ऑर्गन होता है, ठीक है। अब हमको इससे मतलब है क्योंकि हम डाइजेशन से मतलब रख रहे हैं। बाइल क्या होता है ये समझो। बाइल क्या है सुन लो। बाइल जो होता है ये एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, ठीक है। ओ ओ ओ ठीक है, बाइल क्या है बच्चों? बाइल एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट। अरे यार, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, थोड़ा अच्छे से लिखती हूँ, रुक जाओ, मैं यहाँ से लिखती हूँ, ठीक है, रुक जाओ। देखो बाइल नंबर वन पॉइंट, ये एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता है आप समझना। देखो बाइल, बाइल क्या है? बाइल एक जूस है। बाइल क्या है बच्चों? बाइल एक जूस है। क्या है जूस? मतलब मौसम्बी का जूस नहीं कि गटाक से पी लिए, बेटा शरीर में बढ़ेगा ना तो पी लिया हो जाएगा, ये याद रखना। फिर हमें मत बोलना शिप्रा मैम आप तो बोल रहे थे जूस है, दूसरे का शरीर फाड़ के बाइल पी रहे हैं अपन, ऐसा नहीं करना है। बाइल एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है। बाइल ए, बाइल एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है तो मैम क्यों निकल रहा है, अभी आपको समझ में आएगा। देखो बाइल एक जूस है जो लिवर द्वारा निकाला जाता है। बाइल में कुछ पिगमेंट होते हैं जिसे हम बिलीरुबिन बिलीवर्डिन कहते हैं, वो आपको नहीं पढ़ना है। बाइल का कलर पीला होता है। बाइल का आपके शरीर में क्या काम है वो मैं आपको बताती हूँ। बाकी उसके अलावा बाइल का आपके शरीर में कोई काम नहीं होता। दो काम है इसके, वो मैं आपको बताती हूँ। आपके शरीर में बाइल जो होता है वो शरीर से बाहर जाता है इन द फॉर्म, कहाँ से बाहर निकलता है बेटा? यूरिन के, यूरिन से बाहर निकल जाता है और पॉटी से बाहर निकल जाता है। इसलिए यूरिन का कलर भी हल्का सा येलोइश होता है और पॉटी का कलर भी येलोइश होता है due to the presence of the bile pigments. Bile का कलर क्या है? येलो कलर है, क्योंकि उसमें कलर पाए जाते हैं। बाइल के बेटा जी, ठीक है, कलर क्या है बाइल का? नंबर टू यहाँ पे लिख रही हूँ। बाइल का कलर क्या है बच्चों? बाइल का कलर शिप्रा मैम है येलो, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या पाए जाते हैं? पिगमेंट, ठीक है, और ये आपके सूसू और पॉटी से बाहर हो जाता है, ठीक है, सूसू और पॉटी से बाहर हो जाता है। नाउ अगर मैं बाइल के फंक्शन की बात करूं तो इसके दो फंक्शन हैं, ठीक है, इसके क्या है? दो फंक्शन हैं। लास्ट क्लास में जिन्होंने लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन इनके बारे में पढ़ा है, क्योंकि लास्ट लेक्चर जब तक आप नहीं लगाएंगे ये आपको समझ में नहीं आएगा, तो पहले आपको लास्ट लेक्चर पढ़ के आना पड़ेगा मेरे लल्ला, मेरे आंखों के तारों, तभी आपको ये समझ में आएगा। बाइल जो है इट मेक्स फूड एल्केलाइन, ठीक है, फूड एल्केलाइन बनाता है। समझ में आई बात? बाइल क्या करता है बच्चों? बाइल फूड को एल्केलाइन बनाने का काम करता है। बाइल फूड्स मेक एल्केलाइन। उसके बाद बाइल क्या करता है? दूसरा काम बाइल का क्या है बच्चों? दूसरा काम बाइल का ये है कि ये फूड को एल्कलाइन बनाने के साथ ये फैट डाइजेशन में हेल्प करता है, फैट डाइजेशन में हेल्प करता है। मेरी बात ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ठीक है। ये क्लियर हुआ आपको? बाइल क्या है? जूस है। बाइल का कलर क्या है? पीला है। बाइल एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है जो बाहर निकल जाना चाहिए, पर इसके दो फंक्शन होते हैं जो कि फूड को पहले एल्कलाइन बनाता है और फैट का डाइजेशन करता है। चौथा इंपॉर्टेंट फंक्शन है, फंक्शन नहीं, इसका फीचर है एक्चुअली ये, बाइल में कोई एंजाइम नहीं होता, बाइल में कोई एंजाइम नहीं होता। तो डाइजेशन किससे, फैट का डाइजेशन किससे होता है वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। इज दिस क्लियर? यहाँ तक की बात आपको क्लियर हो गई? चलिए हमेशा याद रखिए कि क्या करता है, it is an it is an organ that secrete the bile juice to break fat molecule. सिर्फ डाइजेशन में, किस डाइजेशन में मदद करता है? ये फैट के डाइजेशन में मदद करता है। अब ये डायग्राम देखने में बहुत ही अजीब सा लग रहा होगा, पर ध्यान से देखना। ये बाय, ये देखो लीवर का राइट लोब है, मैं ऐसे खड़ी हूँ तो ये लीवर का राइट लोब है, ठीक है। लीवर के दो पार्ट होते हैं, राइट और लेफ्ट। ये लीवर का हो गया राइट लोब, ठीक है, राइट लोब। ये हमेशा क्या होता है, बिगर होता है, ठीक है, बड़ा होता है, ये आपको याद नहीं करना है। और अगर आपको ये दिखाई दे रहा होगा, लुक एट दिस, ये ये लिवर का लेफ्ट लोब है जो कि छोटा होता है, ठीक है। लिवर का राइट लोब बड़ा क्यों होता है? क्योंकि इससे गॉल ब्लैडर जुड़ा हुआ होता है, जो कि आपको दिखाई नहीं दे रहा, पीछे की ओर है, इससे गॉल ब्लैडर जुड़ा हुआ होता है। ध्यान से सुनना, अब आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। लीवर के दो पार्ट होते हैं, राइट और लेफ्ट। राइट वाला बड़ा, लेफ्ट वाला छोटा। राइट बड़ा क्यों? क्योंकि इसके पास गॉल ब्लैडर होता है, ठीक है। नाउ लिवर सिक्रीट जो होता है ये कैसा, क्या सिक्रीट करता है? बाइल, जो कि एक ग्रीनिश येलोइश कलर का लिक्विड होता है, ठीक है। इसके पास गॉल ब्लैडर होने की वजह से करीब 150 ml का जो बाइल है वो इस गॉल ब्लैडर में स्टोर हो जाता है। समझ में आ गई बात? आ जाओ एक डायग्राम से मैं आपको चीज़ें और ज़्यादा समझाती हूँ तो आपको और समझ में आएगा, ध्यान से समझना ना। आ जाओ, देखो मैं आपको एक लिवर का डायग्राम बना के दिखाती हूँ, ठीक है। ये है लिवर का राइट लोब, ठीक है, ये क्या है लिवर का राइट लोब, और ये है, ओ लेफ्ट लोब को तो मैं और ही बड़ा बनाई दे रही हूँ, ठीक है। ये है लिवर का राइट लोब, ध्यान से देखना, मैं आपको स्ट्रक्चर से सब समझा देती हूँ। ये है लिवर का राइट लोब और ये है लिवर का लेफ्ट लोब, ठीक है। Is this clear to you guys? यहाँ तक की बात आपको क्लियर हुई? ठीक है, ध्यान से समझना। अब ये जो है ये सब लोग क्या बना रहे हैं, राइट लोब भी बाइल बना रहा है और ये भी बाइल बना रहा है, ठीक है, ये भी बाइल बना रहा है, बाइल जूस जिसमें कोई एंजाइम नहीं होता, ठीक है। उसके बाद ध्यान से देखना तो आपको ये समझ में आएगा कि इससे एक पाइप बाहर निकल रही है और इससे भी एक पाइप बाहर निकल रही है, क्लियर है। पर लीवर के राइट लोब के पास, कौन सा कलर से बनाओ यार, लीवर के राइट लोब के पास ऐसा एक स्ट्रक्चर, थोड़ा सा इसको मैं पास बनाती हूँ, ये एक हाइपोथेटिकल डायग्राम है बच्चों, है ना, ठीक है। हम्म, हम्म, देखो ये, पर ये आपको समझना है कि रिवर के राइट लोब के पास कुछ इस तरीके से, देखो ये इस तरीके से, ये ये कुछ इस तरीके से एक ऑर्गन होता है जिसकी वजह से राइट लोब थोड़ा बड़ा हो जाता है, ठीक है। कुछ इस तरीके से एक ऑर्गन होता है जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों, जिसे हम कहते हैं अपना ये कुछ इस तरीके से, ये नाउ दिस इज गुड, ठीक है। कुछ इस तरीके से एक ऑर्गन होता है, देखो इसके जस्ट ऐसे मतलब अंदर घुसा हुआ नहीं रहता पर उससे अटैच होता है बिल्कुल अंदर की ओर, इसलिए राइट लोब को थोड़ा जगह देनी होती है कि हमारे पास आओ, हमारे अंदर घुसे रहो तुम, अंदर मतलब अंदर नहीं घुसा है, मतलब देखोगे अगर तुम तो ये राइट लोब जो है ना इसके जस्ट ऐसे अंदर की ओर घुसा हुआ है, ठीक है, ओके, इसके पीछे इसके अंदर की ओर घुसा हुआ है, तो मतलब ऐसे अटैच्ड होता है उससे, जिसकी वजह से राइट लोब थोड़ा सा बड़ा होता है। Now listen to me very carefully, अब मैं लेबलिंग कर रही हूँ। देखो ये है लीवर का right left lobe, sorry left lobe छोटा होता है, ठीक है, ये है लीवर का लेफ्ट लोब। अब इतनी सारी चीज़ें आपको याद नहीं रखनी है, पर बेटा क्या होता है कंसेप्ट अगर क्लियर होंगे तो आपको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। वन शॉट में मैं आपको एक बार में पढ़ाऊंगी भी, टेंशन ना लो। ये है लीवर का राइट लोब, ठीक है, लीवर का राइट लोब डन है, ठीक है। ये क्या आ रही है, लेफ्ट बाइल डक्ट, यहाँ से बाइल लेके आ रही है, ठीक है। ये है right bile duct, this is the right bile duct, right bile duct, right bile duct, ठीक है। ये है गॉल ब्लैडर, ये है गॉल ब्लैडर, ठीक है, गॉल ब्लैडर। अब ये आपको समझना है कि देखो ये वाला इससे जुड़ा हुआ रहता है, देखो ध्यान से ना, देखो इधर आओ, ये ऐसा, ये कुछ ऐसा होता है, देखो ये। अब आया आपको बात क्लियर कि यहाँ से करीब आप 150 ml बाइल जो है जब यहाँ से ला रहे हैं तो कुछ पर 150 ml बाइल आप इसको दे देते हैं गॉल ब्लैडर को, 150 ml बाइल, ठीक है। ये बाइल को क्या कर देता है, बाइल को गाढ़ा कर देता है, बाइल को कॉन्सेंट्रेट कर देता है, कॉन्सेंट्रेट, ठीक है। अभी क्यों करता है ये समझाती हूँ। उसके बाद गाढ़ा गाढ़ा बाइल ये वापस देखो यहाँ से गया, देखो ध्यान से, सेम चीज़ जहाँ से जा रहा है वहीं से आ रहा है, यहाँ से ये ये यहाँ से गया, यहाँ से गया, यहाँ पहुँच गया, ठीक है। फिर यहाँ से वापस आया, ये देखो वापस आया, जहाँ से जा रहा है वहीं से वापस आ रहा है, और फिर पूरा गाढ़ा बाइल इस वाली डक्ट में मिला दिया, ये देखो पूरा गाढ़ा बाइल, ठीक है। इसे हम कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं बाइल डक्ट, बाइल डक्ट। ये भी मैम बाइल डक्ट है बेटा, ये राइट बाइल डक्ट है, राइट लोब से आ रही है, ये लेफ्ट बाइल डक्ट है, गॉल ब्लैडर है। ध्यान समझे, यहाँ भी बाइल बन रहा है, यहाँ पे भी बाइल बन रहा है, यहाँ से बाइल बाहर निकालोगे लेफ्ट बाइल डक्ट से, वहां से बाइल बाहर निकालोगे राइट बाइल डक्ट से। बाइल डक्ट को कॉमन बना दो, इसको कहते हैं bile duct, common bile duct, ठीक है। बाइल निकालने वाली पाइप, डक्ट मतलब पाइप, डक्ट मतलब क्या, पाइप, ठीक है, क्लियर। अब बाइल के डक्ट के अंदर क्या भरा है, बाइल भरा है, क्लियर है। अब आपको यहीं पे मैं पैंक्रियाज भी एक्सप्लेन कर देती हूँ, ध्यान से समझना। यहीं पर मैम आपको पैंक्रियाज भी एक्सप्लेन कर दे रही है, पर मैम ये सोच रही है कि पैंक्रियाज बनाऊं कैसे, ठीक है। कौन से कलर का पैंक्रियाज देखना चाहते हो, उसमें तो कलर की कमी है यार। चलो ये आ रहा है आपका पैंक्रियाज, देखना ये आ गया आपका पैंक्रियाज, ठीक है। अब यहाँ से पीलू पीलू क्या आ रही है, बाइल डक्ट आ रही है, ठीक है, और यहाँ से आपकी पैंक्रियाटिक डक्ट जुड़ गई, जुड़ गई, देखो जुड़ गए। अब इन्होंने एक कॉमन डक्ट बनाई और बेटा ये डक्ट जाकर खुलेगी कहाँ पर, ये डक्ट खुलेगी जाकर आपके एक यू शेप के स्ट्रक्चर में, ये जिसे हम स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं, ये देखो, ठीक है, ये हो गई आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन। अब आपको सारी चीज़ें मैं यहाँ पर क्लियर करूंगी, चाहे लीवर हो चाहे पैंक्रियाज हो, ध्यान से समझना। ये है हमारे भाई साहब पैंक्रियाज। पैंक्रियाज क्या निकालते हैं बच्चों, पैंक्रियाज निकालते हैं बच्चों पैंक्रियाटिक जूस, ठीक है। पैंक्रियाज क्या निकालता है बच्चों, पैंक्रियाटिक जूस। पैंक्रियाटिक जूस क्या है पैंक्रियाटिक जूस में हम समझेंगे अभी, पर एक कॉमन डायग्राम समझो, ठीक है।
अब बेटा ध्यान से समझना, पूरा लीवर देखो गॉल ब्लैडर बाइल को कॉन्सेंट्रेट करता है, कितना बाइल? 150 ml, बस ये याद रखना। 150 हम इसको दे देते हैं, फिर ये वापस आपको रिटर्न कर देता है। यहाँ से ऊपर से बाइल आ रहा है, इधर से क्या आ रहा है पैंक्रियाटिक जूस, उधर से बाइल, सब लोग मिलकर कहाँ खुल गए? स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो अगर ये मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था कि स्मॉल इंटेस्टाइन क्या क्या रिसीव कर रही है, एक तो पैंक्रियाटिक जूस, ऊपर से बाइल जूस, दोनों चीज़ों को रिसीव कर रही है। क्लियर है? अब आपको ये समझना ज़रूरी है कि बाइल एक ही एक ब्लैंक लगाइए क्या, हम्म। चलो अब आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है, रुको मुझे ब्लैंक लगा लूँ मैं बेटा, थोड़ा सा रुकना, कीप रुको, है ना। इसके बाद में एक, एक मुझे ब्लैंक स्लाइड चाहिए होगी ताकि मैं ब्लैंक आया। देखो आपको ये अभी लग रहा होगा ओ मैम आप क्या पढ़ा रही हो, अभी मैम आपको पता है ना 15,525 बार फिर रिवाइज भी करा देती है, तो अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आ जाओ, देखो अब क्या हुआ, अगर आपको ये डायग्राम दिख रहा होगा तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि इंटेस्टाइन जो होती है वो क्या क्या रिसीव करती है। इंटेस्टाइन पैंक्रियाटिक जूस रिसीव कर रही है, यहाँ से बाइल जूस रिसीव कर रही है। नाउ अब मैं बाइल जूस का एक्शन आपको बताती हूँ। देखो बाइल जूस, बाइल जूस कहाँ जा रहा है? Bile juice goes to, goes to कहाँ जा रहा है? Small intestine. बेटा ये जो टॉपिक है इसमें दो टॉपिक इन्वॉल्व है, एक तो लीवर तो इन्वॉल्व है ही, साथ में फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन भी इन्वॉल्व है। गोज टू स्मॉल इंटेस्टाइन, कहाँ जा रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन। क्लियर है? स्मॉल इंटेस्टाइन में, अब स्मॉल इंटेस्टाइन में इतना बड़ा फैट पड़ा है, इतना बड़ा फैट है, ठीक है। अब इतने बड़े फैट को तोड़ने के लिए, फैट है मतलब लिपिड है, फैट को ही हम क्या कह सकते हैं? लिपिड है। अब लिपिड को तोड़ने के लिए कौन सा एंजाइम चाहिए? लाइपेज। लाइपेज एंजाइम कहाँ होता है? पैंक्रियाटिक जूस में। पर वो लाइपेज डायरेक्टली इस पे काम नहीं कर सकता। सबसे पहले इस पर काम करेगा बाइल जूस। कौन काम करेगा? Bile juice. उसमें भी बाइल जूस के सॉल्ट, क्योंकि एंजाइम तो होता ही नहीं है। उसके बाद इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देगा। इस प्रोसेस को मेरे राजा बेटा, मेरी आंखों के तारों, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट कहते हैं। इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। जैसे कि मान लो तुम्हारी मम्मी को लस्सी बनाना है तो दही रहता है ना, दही, उसको मम्मी ऐसे कहते हैं सुर सुर सुर, तो दही पतला हो जाता है ना, इसको कहते हैं इमल्सिफिकेशन। ठीक है, तो आपके बड़े लिपिड को, बड़े से लिपिड को छोटा बनाने का काम क्या करता है आपका, क्या काम करता है भाई? आपका bile juice. Bile juice fat को छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है। अब इस छोटे टुकड़ों पर कौन काम करेगा? लाइपेज। कौन काम करेगा बेटा? लाइपेज। लाइपेज एक एंजाइम है, एज है मतलब एंजाइम है, किसी भी चीज़ के आगे एज लगा, एमाइलेज, माल्टेज, लैक्टेज, सुक्रेज, ठीक है, तो एज लगा है तो एंजाइम है। पर ये एज लाइपेज आ कहाँ से रहा है? Lipase is coming from the pancreatic juice. ये आपको पता होना चाहिए। लिपिड को डाइजेस्ट करने के लिए पैंक्रियाटिक जूस से एक एंजाइम आता है जिसका नाम है लाइपेज, पर वो अपने आप काम नहीं करता। ठीक है, पहले फैट को छोटा करना पड़ेगा, पैंक्रियाटिक जूस से आ रहा है और तुरंत इसे कन्वर्ट कर दिया जाएगा फैटी एसिड फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। Glycerol, it is the smallest unit of the smallest unit of the smallest unit of the fat. Clear है? ठीक है, तो ये हो कहाँ रहा है? इन द स्मॉल इंटेस्टाइन। कहाँ हो रहा है बच्चों? इन द स्मॉल इंटेस्टाइन। तो यही तो मैं आपको इतने देर से समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि किसी भी चीज़ का फाइनल डाइजेशन हमेशा स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। फिर से समझते हैं, आ जाइए। लीवर के दो लोब, राइट और लेफ्ट, लेफ्ट वाला बड़ा, राइट वाला छोटा। लेफ्ट वाले के पास गॉल ब्लैडर होता है जो कि बाइल को गाढ़ा करता है। पूरा नहीं गाढ़ा कर लेना है अपने को, थोड़ा सा 150 ml। तो 150 ml बाइल गाढ़ा क्यों करते हैं? ताकि फैट जो आपका टूट रहा है, इतने बड़े से छोटा हो रहा है, थोड़ा जल्दी अच्छे से हो सके, ठीक है। इसलिए गॉल ब्लैडर निकाल दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर फर्क किस चीज में पड़ेगा? फैट का डाइजेशन स्लो हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि होगा नहीं, भाई यहाँ से तो बाइल आ ही रहा है ना, तो फैट का डाइजेशन होगा पर स्लो होगा, क्योंकि गाढ़ा वाला बाइल तो मिल ही नहीं रहा है। इधर से बाइल आया, इधर से पैंक्रियाटिक जूस, पैंक्रियाटिक डक्ट की को भी जोड़ दिया। अब ये डक्ट कॉमन होकर कहाँ खुली? स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूोडेनम पार्ट में। अब bile in small goes to small intestine, ठीक है। अब बाइल जूस क्या करेगा स्मॉल इंटेस्टाइन में? बड़ा फैट मॉलिक्यूल को, ये बड़ा है, या हा हा, मुझे कोई नहीं तोड़ सकता। बाइल सॉल्ट बोलेगा तेरी तो ऐसी की तैसी हम तोड़ सकते हैं। तो बाइल जूस जो है वो बड़े फैट को किस में कन्वर्ट कर देता है? बड़े फैट को छोटे फैट में तोड़ देता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। ये एनटीएससी का बड़ा पॉपुलर सवाल है, याद आता है, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, फैट इमल्सिफाइड फैट को पर लाइपेज काम करते हैं। मैंने आपको बोला बाइल जूस में तो एंजाइम होता ही नहीं है, ठीक है। फिर पैंक्रियाटिक जूस, मैंने बोला ना दोनों लोग कहाँ जा रहे हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में ही तो जा रहे हैं। अब पैंक्रियाटिक जूस क्या करेगा, इसको फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करेगा। फैट की सबसे छोटी यूनिट क्या होती है? फैट की सबसे छोटी यूनिट फैटी एसिड और ग्लिसरॉल ही तो है। तो सबसे छोटी यूनिट में टूटा स्मॉल इंटेस्टाइन में, यही तो अपन टारगेट कर रहे थे। क्लियर है? डन, क्लियर, आई होप आपको समझ में आ गया। तो ये देखो, देखो तो ये क्या क्या, अच्छा दूसरी बात ये है कि इस बाइल जूस में देखो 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 देखो, तो बाइल जूस का काम आपको मैंने दो बताया था, फूड का, फैट का डाइजेशन करता है और फूड एल्कलाइन बनाता है। देखो बेटा सॉल्ट है ना, बाइल जूस में क्या पाया जाता है, बहुत सारे सॉल्ट। क्या पाए जाते हैं, बहुत सारे सॉल्ट। तो ये सॉल्ट जो है यहाँ जाकर फूड को एल्कलाइन बनाते हैं, फूड एल्कलाइन बनाते हैं। देखो भैया स्टमक से जो खाना आ रहा है वो बहुत बहुत एसिडिक है, उस पर सारे एंजाइम यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में काम नहीं करते। तो पहले फूड को एल्कलाइन बनाना है। फूड को एल्कलाइन एल्कलाइन कौन बनाता है, बाइल सॉल्ट। तो फूड जैसे ही आता बाइल जूस बैठा रहता, आ तुझे तो बताते तेरे को, आ तो आ इधर आ। तो बाइल जूस क्या करते हैं, अपने सॉल्ट को उस फूड में मिला देते हैं, जिससे सॉल्ट मिलेगा, नमक मिलेगा तो भाई बेसिक हो जाएगा, अल्कलाइन हो जाएगा फूड। ऐसे ही सॉल्ट पैंक्रियाटिक जूस में भी होते हैं, वो दोनों मिलकर, हम दोनों बैठे हैं राम श्याम, जैसे ही हमारा जो है दुश्मन आएगा पहले उसको हम उसके हथियार छीन लेंगे। हथियार क्या है, एसिडिटी हटा देंगे, पहले उसको बेसिक कर देंगे, फूड को एल्कलाइन बना देंगे और फिर उस पर सारे एंजाइम काम करेंगे। एसिडिक फूड पर, इंटेस्टाइन पर कोई एंजाइम काम नहीं कर सकता। क्लियर है इतनी बात, डन है, समझ में आ गई बात। तो it makes the acidic food coming from the stomach alkaline, alkaline so that pancreatic enzyme act on it. ठीक है, Bile salt break the larger fat present in the food into the small globular molecule. क्यों? ताकि इस पर एंजाइम काम कर सके। कौन सा एंजाइम काम करना है? लाइपेज। कहाँ से आ रहा है? पैंक्रियाटिक जूस से। लबा वाह, क्या लिखा है शिप्रा मैम, इतना अच्छा आप कैसे लिख लेती है? हा हा हा, ठीक है। तो ये किस, इस पर क्या काम करता है मेरे बच्चों? लाइपेज। ठीक है, कहाँ से आ रहा है? पैंक्रियाटिक जूस से। इस प्रोसेस को हम इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट कहते हैं। अगर आपको जानना है कि और क्या फंक्शन है लीवर के तो वो बाजू में लिखे हैं, पर उसमें अभी हमको कोई इंटरेस्ट नहीं है। ठीक है, अब आते हैं अपन पैंक्रियाज में बेटा। चलो शुरू करते हैं पैंक्रियाज। पैंक्रियाज एक ऑर्गन है जो कि हार्मोन भी निकालता है। पैंक्रियाज एक हार्मोन, एक ऐसा ग्लैंड है, पैंक्रियाज एक ऐसी ग्लैंड है जो कि हार्मोन भी निकालती है, जिसको कि एक बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है इंसुलिन। सुना है ना, किसी को डायबिटीज हो जाए तो इंसुलिन लगाते हैं, इंसुलिन शुगर को कम करता है, पर ये इससे हमको लेना देना नहीं है। और एंजाइम्स भी निकालता है, एंजाइम में तो भर भर के एंजाइम निकालता है। फैट को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम लिपिड निकाल, लाइपेज निकालता है जो कि फैट को डाइजेस्ट करता है, फैट डाइजेस्ट करता है, फैट डाइजेशन में हेल्प करता है। ठीक है, उसके बाद बेटा बेटा स्टार्च, स्टार्च को भी डाइजेस्ट करवाता है, कौन से एंजाइम से? ठीक है, अरे रे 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 रे, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ठीक है, तो ये किसको डाइजेस्ट कराता है? एमाइलेज भी होता है इसके पास, एमाइलेज, पर कौन सा एमाइलेज? पैंक्रियाटिक एमाइलेज। और कहीं पढ़ा क्या एमाइलेज? और कहीं पढ़ा क्या एमाइलेज? यस, बकल कैविटी में, पर वहां कितने परसेंट था? थर्टी परसेंट। यहाँ कितना डाइजेस्ट होगा? Seventy percent. किसमें कन्वर्ट? ये क्या डाइजेस्ट करता है? फैट, स्टार्च, सॉरी स्टार्च का डाइजेशन करता है। ठीक है, स्टार्च का डाइजेशन करता है। ठीक है, ये बोर्ड में ना मार्जिन तक लिख ही नहीं पाते। स्टार्च डाइजेशन करता है। उसके बाद कौन सा एंजाइम होता है बच्चों इनके पास? और भी बहुत सारे एंजाइम है, जैसे कि इनके पास होता है ट्रिप्सिन, ठीक है, इनके पास होता है ट्रिप्सिन, और इनके पास होता है काइमोट्रिप्सिन, पर उससे आपको लेना देना नहीं है। ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। तो क्या समझे आप, इसमें प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले भी एंजाइम्स हैं पैंक्रियाटिक जूस में, फैट को डाइजेस्ट करने वाले भी एंजाइम है, और कार्बोहाइड्रेट को भी डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम है। स्टार्च एक कार्बोहाइड्रेट है, पर डाइजेशन कहाँ होगा? पैंक्रियास के अंदर होगा? नहीं। लीवर के अंदर होगा? नहीं। कहाँ होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन में, क्योंकि पैंक्रियास अपना जूस स्मॉल इंटेस्टाइन को देता है। क्लियर है? तो ये समझ गए ये क्या क्या डाइजेस्ट करता है, प्रोटीन भी, फैट भी, और आपका कार्बोहाइड्रेट भी, कार्बोहाइड्रेट में स्टार्च। ठीक है, Pancreas secrete the pancreatic juice which contain the enzyme pancreatic amylase, जो कि क्या डाइजेस्ट करता है? स्टार्च। स्टार्च को किस में कन्वर्ट करेंगे हम लोग? देखो माल्टोज में लिखा है यहाँ पे, स्टार्च को किस में कन्वर्ट करेंगे? माल्टोज में। पर कितना परसेंट स्टार्च? क्योंकि थर्टी परसेंट तो हम माल्टोज को यहाँ कन्वर्ट कर चुके हैं बकल कैविटी में, यहाँ सेवेंटी परसेंट। क्लियर है? तो ये आपसे सवाल आपको पता होना चाहिए कि digestion starts with the buccal cavity. Digestion कहाँ से स्टार्ट होता है? बकल कैविटी से स्टार्ट स्टार्ट होता है। क्या डाइजेस्ट करते हैं? स्टार्च डाइजेस्ट करते हैं। कितना परसेंट करते हैं? थर्टी परसेंट। फाइनली डाइजेस्ट कर पाएंगे क्या? नहीं, क्योंकि फाइनल डाइजेशन स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो मैम यहाँ पर भी तो फाइनल स्मॉल इंटेस्टाइन में भी पैंक्रियाटिक जूस कर रहा है। बेटा यही तो मैं आपको समझा रही हूँ कि एमाइलेज स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। माल्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने के लिए इंटेस्टाइन के जूस काम करेंगे, इंटेस्टिनल एंजाइम्स काम करेंगे, ये बात पता होनी चाहिए। उसके बाद प्रोटीन को भी जो है ट्रिप्सिन नाम का जो एंजाइम होता है जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट कर देता है पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स में। अभी भी प्रोटीन सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं आया है, क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म में बनाने के लिए प्रोटीन, पॉलीपेप्टाइड, पेप्टोन क्या होते हैं ये आपको मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था। ग्रुप्स ऑफ अमाइनो एसिड की चेन को हम पेप्टाइड कहते हैं, पॉलीपेप्टाइड कहते हैं। बहुत सारी पॉलीपेप्टाइड को प्रोटीन कहते हैं। पॉलीपेप्टाइड को हमें तोड़ना पड़ेगा किसमें, आपके अमाइनो एसिड में, पर वो पैंक्रियाटिक जूस से नहीं टूटेंगे राजा, वो किससे टूटेंगे, इंटेस्टिनल जूस से। तो आपको समझ में आया कि अगर हमें ग्लूकोज निकालना है तो हमें इंटेस्टिनल जूस की जरूरत पड़ेगी, हमारे हमें अमाइनो एसिड बनाना है तो हमें इंटेस्टिनल जूस की जरूरत पड़ेगी। फैट तो लाइपेज से ही टूट जाता है। क्लियर है? इवन इंटेस्टिनल जूस के पास भी खुद का लाइपेज होता है। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, समझ में आई बात? तो लाइपेज किस पर काम करता है? लाइपेज काम करता है इमल्सिफाइड फैट पर, जो कि किसने कन्वर्ट किया है, इमल्सिफिकेशन किसने किया है, इमल्सिफिकेशन आपके लिवर ने किया है। नेक्स्ट लेक्चर में जो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ वो क्या है, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको पढ़ाऊंगी फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन। और बेटा मेरे बच्चों, मेरे आंखों उतारो, तुम ऑलरेडी सब पढ़ चुके हो, वो लेक्चर तो सिर्फ रिविजन होगा, ठीक है? समझ आ रहा है बात? ऐसा तो नहीं आया टकराया चला जा रहा है। बेटा बहुत आसान सी चीज़ बता रहे हैं, एक ही चीज़ को पंद्रह बार रिवाइज करवाते हैं, अब क्या चाहिए? अब ऐसा ना समझो कि पेंक्रियास ही एक ग्लैंड है, लीवर ही एक ग्लैंड है। हर ऑर्गन जो डाइजेस्टिव सिस्टम का उसके पास खुद की ग्लैंड है, जैसे स्टमक के पास थी वैसे ही आपके इंटेस्टाइन के पास भी खुद की ग्लैंड्स होती हैं जो कि इंटेस्टिनल जूस निकालती हैं। कोई भी चीज़ कहीं से भी कन्वर्ट होके आई हो, जैसे कि माउथ में, माउथ के में, माउथ से आपका स्टार्च कन्वर्ट होकर किस में आया है, माल्टोज से थर्टी परसेंट, सेवेंटी परसेंट स्टार्च को माल्टोज में किसने कन्वर्ट किया है, पैंक्रियाटिक जूस ने। तो हंड्रेड परसेंट जो आपका माल्टोज है, listen to me very carefully, mouth से क्या बनाया आपने, माउथ में क्या बनाया है आपने, माल्टोज बनाया है। पेप्सिन जो है इसने प्रोटीन को क्या बनाया है, पेप्टाइड्स बनाया है। पेप्टाइड्स क्या है, अमाइनो एसिड की चेन है, चेन ऑफ अमाइनो एसिड है, ये आप लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं, चेन ऑफ अमाइनो एसिड यही है। उसके बाद बाइल क्या करता है, बाइल देखो स्मॉल इंटेस्टाइन में, देखो ये माउथ हुआ, स्टमक हुआ, स्मॉल इंटेस्टाइन में बाइल जूस जो लिवर से आ रहा है क्या करता है, स्मॉलर फैट में कन्वर्ट करता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं इमल्सिफिकेशन। रिवीजन हुआ आपका, अच्छे से रिवीजन हुआ। अब याद करो पेंक्रियास से जो एमाइलेज आता है, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनेंगे, पेंक्रियास से जो एमाइलेज आता है वो भी क्या करता है, ओ ओ ओ वो भी स्टार्च को किस में कन्वर्ट करता है, वो भी स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है, ठीक है, माल्टोज में ये रिएक्शन सही है। ट्रिप्सिन पेंक्रियास का पार्ट है जो कि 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 प्रोटीन को प्रोटीन को ये भी गलत रिएक्शन है, प्रोटीन को पेप्टाइड्स में कन्वर्ट करता है, ठीक है। फिर उसके बाद लाइपेज जो पेंक्रियास का है वो फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करता है। क्लियर है, समझ में आई बात? इंटेस्टिनल जूस, इंटेस्टिनल जूस का एक्शन मैं आपको बता रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं इंटेस्टिनल जूस। अब उधर देखिए, मैंने रिएक्शन, मैं यही आपको हर बार समझाती हूँ कि देखो हम लोग भी इमेज ले लेते हैं, पर देखो हर चीज़ आपकी सही नहीं होती है, यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अब या अब मैं आपको रिएक्शन दिखा, दिखा रही हूँ। इंटेस्टिनल जूस क्या क्या करता है। इंटेस्टिनल जूस सबसे पहले माल्टोज है आपके पास, ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपके पास क्या है बच्चों, माल्टोज। माल्टोज कहाँ से आया है? माल्टोज आया है आपके बकल कैविटी से, बकल कैविटी से आया है, और आपका, आपका इंटेस्टाइन इन, और आपके पैंक्रियाटिक जूस से माल्टोज बना है, ठीक है, पैंक्रियाटिक जूस, ठीक है, पैंक्रियाटिक जूस से बना है। माल्टोज को अब इसमें कौन काम करेगा? Intestinal juice. माल्टोज माल्टेज की प्रेजेंस में बेटा, माल्टेज एज है तो एंजाइम है। माल्टोज क्या है? दो ग्लूकोज यूनिट थे, ये और ये, तो ये दो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपलेस्ट हुआ, सिंपलेस्ट हुआ। अभी पूरा रिवाइज करवाऊंगी, टेंशन नहीं लेना। बकल कैविटी से ये लास्ट नेक्स्ट लेक्चर में फिर पढ़ना है। बकल कैविटी में क्या है? सलाइवरी ग्लैंड क्या बनाती है? स्टार्च से माल्टोज। माल्टोज क्या है? दो ग्लूकोज की यूनिट है। सेम यही रिएक्शन हम इस स्मॉल इंटेस्टाइन में भी करते हैं by the help of pancreatic juice. अब आपके पास जितना भी माल्टोज है वो इंटेस्टिनल जूस में एक एंजाइम है, जिसे कहते हैं माल्टेज, जिससे ग्लूकोज अलग हो जाएगा, हो गया फाइनल डाइजेशन। ऐसे ही इंटेस्टिनल जूस में सुक्रेज होता है जो सुक्रोज को तोड़ता है। ऐसे इंटेस्टिनल जूस में गैलेक्टेज होता है। ऐसे बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो different kind of complex sugar को सिंपलेस्ट में कन्वर्ट करते हैं by the help of intestinal juice. अब आपके पास नेक्स्ट रिएक्शन में अगर आप देखेंगे, नेक्स्ट रिएक्शन में अगर आप देखेंगे तो आपके पास क्या आ रहे हैं? पेप्टाइड्स आ रहे हैं, पेप्टाइड्स, ठीक है। पेप्टाइड्स क्या है? Long chain of amino acid, ठीक है, ये है amino acid chain, amino acid chain, ठीक है। इंटेस्टिनल जूस के में होता है एक एंजाइम जिसे हम कहते हैं पेप्टाइडेज। पेप्टाइडेज से आपके अमाइनो एसिड अलग हो जाते हैं, बहुत सारे अमाइनो एसिड अलग होकर पड़ जाते हैं। समझ में आई बात? मान लीजिए कि अगर आपका इमल्सिफाइड फैट, मान लो अगर आपका इमल्सिफाइड फैट नहीं टूटा, अगर आपका इमल्सिफाइड फैट नहीं टूटा पैंक्रियाटिक लाइपेज से, तो भैया इंटेस्टाइन भी खुद का लाइप, इंटेस्टिनल लाइपेज भी होता है, इंटेस्टिनल लाइपेज खुद भी लाइपेज एंजाइम निकालती है, जिससे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनता है, फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल बनता है। तो इस लेक्चर में हमने फिजियोलॉजी भी कंप्लीट कर ली, पर हालांकि इसको मैं रिवाइज करवाऊंगी नेक्स्ट लेक्चर में। क्लियर है? तो ये समझ गए कि आप पैंक्रियाज क्या करता है। Note, salivary gland, liver, gall bladder and the pancreas at the process of ingestion, digestion and absorption. ये सारे लोग चीज़ों को छोटा बनाते हैं जिससे हर चीज़ आसान हो जाती है। These accessory organ of digestion play key role in the digestive process. Each of these organ either secrete or store the substance. Gall bladder store कर रहा था बाइल को, ठीक है, secrete and store the substance, pass through the duct of the duct into the alimentary canal. हर कोई अपने पाइप से, देखो पेंक्रियाज भी फ़ूड पाइप के साइड में लगा हुआ है। ये मेरी ये फ़ूड पाइप है, पेंक्रियास है। भाई मैं अपना सिक्रीशन निकाल रही हूँ, पर भेजूँगी कैसे, फूड पाइप में घुसाऊँगी कैसे, इंटेस्टिनल में घुसाऊँगी कैसे? By the duct. Bile juice भी लीवर से बाइल जूस आ रहा है, किससे आ रहा है? बाइल डक्ट से आ रहा है। सलाइवरी ग्लैंड अपना जूस बकल कैविटी में कैसे दे रही है? By the salivary duct. Gall bladder कैसे दे रहा है? बाय उसकी डक्ट। तो हर कोई आजू बाजू में है, फूड पाइप ये है, उसके आजू बाजू ग्लैंड जुड़ी हैं, अपना सिक्रीशन वो पाइप से निकाल निकाल कर आपके फूड पाइप को देते जाती हैं। Small intestine is the part of food food pipe, ठीक है। तो आज हमने सीखा डिफरेंट काइंड्स ऑफ ग्लैंड, जिसमें मैंने आपको बताया salivary glands, gastric glands, liver अच्छे से, पेंक्रियाज अच्छे से। नेक्स्ट क्लास में हम इस चीज़ को एक बार और रिवाइज कराएँगे। मैंने इस लेक्चर में पूरा ही पढ़ा दिया, सब पढ़ा दिया, even we have completed the physiology of digestion. पर नेक्स्ट लेक्चर में फाइनली न्यूट्रिशन को कंप्लीट करके रेस्पिरेशन स्टार्ट करेंगे। This is all about the digestive gland जो आपके शरीर में पाई जाती हैं। I hope you learn and enjoy the session. In the next session we have to revise each and everything again and again again. जब तक रट्टा नहीं मार लोगे हर रिएक्शन को कि कौन कहाँ डाइजेस्ट होता है, शिप्रा मैम नहीं मानेगी। क्लियर है? ये याद रखना, इससे बेहतरीन, इससे शानदार, इससे जबरदस्त कहीं नहीं मिलेगा। देखते रहो लेक्चर, समय से पहले आपका सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा, घबराना मत। See you in the next amazing session मेरे प्यारे बच्चों। तब तक thank you so much and bye bye.